Welcome back to my channel. तो आज मैं आप सबके लिए लेके आई हूँ दो मिनट वाली रेसिपी। बहुत ही झटपट ये लड्डू बन जाते हैं, नारियल के लड्डू हैं, बिना गैस चलाए हम इसे झटपट बनाने वाले हैं। तो चलिए देख लेते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने नारियल का बारीक वाला बुरादा ले लिया है। ये बहुत ही आसानी से आपको कोई भी किराने की दुकान में मिल जाएगा। तो यहाँ पे मैं दो कटोरी ले रही हूँ, डिपेंड करता है कि आपको कितने लड्डू बनाना है। तो दो कटोरी यहाँ पे मैंने ये बारीक नारियल का बुरादा ले लिया है, सूखा वाला। देखिए बहुत ही फाइन है, एकदम बारीक है ये। इससे जो लड्डू है बहुत ही अच्छे बनते हैं। लड्डुओं को और भी डिलीशियस बनाने के लिए यहाँ पे मैंने लिया है मिल्क मेड कंडेंस मिल्क। तो आधा कटोरी कंडेंस मिल्क इसमें हमें लगने वाला है। देखिए दो कटोरी मैंने यहाँ पे खोबरा लिया है, खोबरा किस लिया है और आधा कटोरी मैंने कंडेंस्ड मिल्क लिया है जो कि सफिशेंट है। तो देखिए बहुत ही ज़्यादा थिक ये होता है, इसमें शुगर ऐड करने की ज़रूरत नहीं होती है, काफ़ी मीठा होता है। तो अलग से आप इसमें शुगर ऐड ना करें, सिर्फ ये कोकोनट का बुरादा और कंडेंस मिल्क से डिलीशियस लड्डू बनते हैं, दो मिनट में बन जाते हैं। आप बिना गैस चलाए इसे फटाफट से बना सकते हैं। काफ़ी सारे लोग इसे भुन भी लेते हैं जो खोबरा है उसे, बट इसमें से जो नारियल का तेल है वो रिलीज़ होना स्टार्ट हो जाता है भुनने के बाद और इसका टेस्ट जो है बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता, इसलिए मैंने इसे भुना नहीं है। तो अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए बहुत ही अच्छे से मैंने इसे मिक्स कर लिया है। इसका जो कलर है क्रीम हो चुका है, कंडेंस मिल्क क्रीम होता है तो ये क्रीम हो चुका है। तो ये परफेक्ट मिक्सचर जो है हमारा रेडी है। अब आप, आपको जो भी शेप पसंद है आप इससे बर्फ़ी बना सकते हैं, आप इसे लड्डू बना सकते हैं, बच्चे भी इसे बना सकते हैं। बच्चों को अगर कुकिंग में इंटरेस्ट है तो आप बच्चों से भी ये बनवा सकते हैं। बहुत टेस्टी लगते हैं, हेल्दी होते हैं। तो आप ज़रूर एक बार ये ट्राई कीजिए। तो देखिए इस तरीके से मैंने लड्डू बना लिए हैं। आप चाहें तो इससे बर्फ़ी बना सकते हैं, आपको जो भी बनाना है, जो भी शेप आपको पसंद है आप कर सकते हैं। तो देखिए इस प्रकार से जो सारे लड्डू हैं मैं बांध रही हूँ और ये सुपर डुपर डिलीशियस जो लड्डू है दो मिनट से भी कम टाइम में ये बन जाते हैं। तो ये देखिए झटपट अगर कुछ मीठा खाने का मन करे तो ये रेसिपी आप ज़रूर ट्राई करें। तो यहाँ पे सारे लड्डू जो हैं बन के रेडी हो चुके हैं। तो यहाँ पे इसे मैं गार्निश कर रही हूँ टूटी फ्रूटी से। आप चाहें तो ऐसे भी सर्व कर सकते हैं या तो ऊपर जो नारियल का बुरादा है उसमें भी इसे कोट कर सकते हैं। तो देखिए डिलीशियस से लड्डू रेडी है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो please do like, share and subscribe to my YouTube channel. Thanks for watching, bye and take care.